नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, रोजगार समाचार के आज के इस वीडियो में बहुत ही अहम खबरें हैं जो आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो सबसे पहले उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की बात करते हैं। 2020 प्री परीक्षा का रिजल्ट आया था और इसके बाद उसका संशोधित रिजल्ट भी आ गया। 1131 अभ्यर्थी इस संशोधित रिजल्ट में बाहर हो गए हैं। कैसे बाहर हो गए हैं, आइए इसकी पूरी जानकारी ले लेते हैं। रिजल्ट जारी करने में कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम हुई, उसकी वजह से ये समस्या आई। विज्ञापन और आवेदन में आहारता के क्रम में अंतर आने से बदल गया परिणाम। इसमें देखिए लिखा हुआ है, परीक्षा का परिणाम संशोधित कर दिया गया है। ऐसे में विशिष्ट आहारता वाले दो प्रकार के पदों के लिए प्रारंभिक परीक्षा में सफल घोषित किए 1131 अभ्यर्थियों को बाहर कर दिया गया है। हालांकि संशोधित परिणाम में बाहर होने वालों में अधिक संख्या में नए अभ्यर्थियों की मेरिट में शामिल किया गया है। ऐसे में कुल मिलाकर सफल होने वाले अभ्यर्थियों की संख्या बढ़कर 5535 हो गई है, जबकि पूर्व में जारी परिणाम में 5393 अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया था। तो सब मिला के देखा जाए तो रिजल्ट में ज़्यादा लोग आए हैं और पुराने रिजल्ट में कम लोग थे। 142 सफल अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ गई है और गड़बड़ी, यह गड़बड़ी विज्ञापन और आवेदन के आहारता क्रम में भिन्नता के कारण हुई। संशोधित परिणाम को जारी कर दिया गया है। आहारता के पदों श्रम प्रवर्तन अधिकारी और बाल विकास परियोजना अधिकारी सीपी सीडीपीओ के विज्ञापन में अंकित पद क्रमांक और ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया में प्रदर्शित पद क्रमांक में भिन्नता होने के कारण पदों के लिए निर्धारित शैक्षिक अर्हता धारित करने वाले उन पदों के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थियों को सही डेटा तकनीकी त्रुटि के कारण उपयोग नहीं लाया जा सका, इसलिए इन दोनों ग्रुपों के रिजल्ट में विसंगतियां आ गईं। खैर, सब मिला के अब सही हो गया। 142 नए अभ्यर्थी सफल हो गए हैं। अट्ठावन हज़ार महिलाओं को ग्राम पंचायत में रोजगार मिलेगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर प्रदेश की स्वयं सहायता समूह की अट्ठावन हज़ार महिलाओं को रोजगार से जोड़ा जा रहा है। उन्हें सभी ग्राम पंचायतों में बन रहे सामुदायिक शौचालयों की देखरेख की कमान सौंपी जाएगी और इसके बदले उन्हें छः हज़ार रुपये का मानदेय दिया जाएगा। पहले चरण में बने छः हज़ार शौचालयों में उन्हें काम दे भी दिया गया है। प्रदेश की अट्ठावन हज़ार ग्राम पंचायतों में सामुदायिक शौचालय बनवाए जा रहे हैं। स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण में एक शौचालय के निर्माण पर तीन लाख रुपए दिए जा रहे हैं। इन शौचालयों में कार्य कर रही महिलाओं को साल में दो बार पीपीई किट, ग्लव्स और केमिकल आदि भी दिए जाएंगे।
अपर मुख्य सचिव पंचायती राज मनोज कुमार सिंह ने बताया कि मार्च तक हर ग्राम पंचायत में शौचालयों का निर्माण पूरा हो जाए। छत्तीस हज़ार पाँच सौ नब्बे सहायक शिक्षकों की काउंसलिंग दो से चार दिसंबर तक की जाएगी और नियुक्ति पत्र वितरण का कार्यक्रम बाद में घोषित किया जाएगा। ग्यारह सौ तैंतीस योग्य अभ्यर्थी नहीं मिलने के कारण अनुसूचित जनजाति के पद नहीं भरे जाएंगे। बाकी सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ चयनित अभ्यर्थियों की वरीयता सूची जारी की गई थी। उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती अनु पूरी हो जाएगी। इस सड़सठ हज़ार आठ सौ सड़सठ पदों के जो चयन पूरा हो जाएगा, इसके साथ साथ यह प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी और उसके साथ साथ ही पचास हज़ार नई शिक्षक भर्ती की योजना पर भी काम शुरू कर दिया गया है। असिस्टेंट प्रोफेसर के 128 पदों पर भर्ती की जा रही है और ये वैकेंसी आ गई है इन विभागों के लिए। आप यहाँ पे देख सकते हैं, विभाग यहाँ पे दिए गए हैं, हर विभाग में कितने पदों की संख्या है वो भी दी गई है। 128 पद कुल मिला के हैं और इसकी क्वालिफिकेशन जो होती है पीजी पोस्ट ग्रेजुएट यानी कि परास्नातक प्लस नेट, और पीजी में जो क्वालिफिकेशन दी होती है वो पचपन प्रतिशत अंकों के साथ पीजी आपकी होनी चाहिए। जिस विषय में आप अप्लाई करना चाहते हैं या करना चाहती हैं उसमें पचपन प्रतिशत अंक होने चाहिए। विशेष कैटेगरी के छात्रों के लिए पाँच प्रतिशत की छूट है, यानी कि उनको पचास प्रतिशत में पीजी उनकी होनी चाहिए। यहाँ देख लेते हैं कई इंपॉर्टेंट खबरें हैं। यहाँ पे एडेड जूनियर हाई स्कूलों में शैक्षिक पदों के बारे में जानकारी मांगी गई है और ये जानकारी बार बार मांगी जा रही है। वैकेंसी कब आएगी इसका कहीं से कोई पता नहीं है अभी तक। टीजीटी अंग्रेजी 2016 के साथ अभ्यर्थियों का निर्धारित साक्षात्कार कार्यक्रम घोषित किया गया है। इसमें साक्षात्कार 2016 के अंग्रेजी विषय के सात अभ्यर्थियों का था और 11 नवंबर को याचिका खारिज होने के बाद इन सात अभ्यर्थियों को 27 नवंबर को टीजीटी 2016 अंग्रेजी का होने वाला साक्षात्कार कार्यक्रम निरस्त कर दिया गया है। इसी प्रकार चयन बोर्ड ने एक अन्य अभ्यर्थी को उनतीस नवंबर को साक्षात्कार में शामिल होने का कार्यक्रम निरस्त कर दिया है। तो इनका पूरा कार्यक्रम इस तरह से ये निरस्त कर दिया गया है। कोर्ट ने इन अभ्यर्थियों की याचिका खारिज कर दी है, इस कारण से इनके साक्षात्कार निरस्त किए गए हैं। टीजीटी कला 2016 पाँच अभ्यर्थियों को साक्षात्कार उनतीस नवंबर को किया जाएगा।
सहायक प्रबंधक गैर तकनीकी स्क्रीनिंग परीक्षा 2016 की उत्तर कुंजी जारी हो चुकी है और उत्तर कुंजी आप आयोग की वेबसाइट पर देख सकते हैं। तीस नवंबर तक यह उपलब्ध रहेगी। एपीओ के इंटरव्यू का कार्यक्रम भी जारी कर दिया गया है। दो शिफ्टों में इंटरव्यू लिए जाएंगे एपीओ के और आपको समस्त प्रमाण पत्रों के साथ चार दिसंबर को सुबह नौ से दोपहर एक बजे तक वहाँ आयोग में पहुँचना है इंटरव्यू के लिए। पीसीएस के बारे में एक अन्य न्यूज़ देखिए, कट ऑफ बढ़ने से भी पच्चीस अभ्यर्थी बाहर हो गए हैं। बाकी परिणाम संशोधित हुआ है तो उससे ग्यारह सौ छः अभ्यर्थी तो बाहर गए ही हैं। तो इन दोनों पदों का जो परिणाम है इस पर ग्यारह सौ इकतीस अभ्यर्थी यहाँ से भी बाहर गए हैं। तो सब मिला के अभी जिसे मैंने आपको बताया है कि अभ्यर्थियों के बाहर जाने और अंदर आने के बीच में अभ्यर्थियों का ही फ़ायदा हुआ है और ये तकनीकी गड़बड़ी के कारण हुआ है। पहली बार ऐसा हुआ है कि रिजल्ट को बदलना पड़ा है। अभी तक पीसीएस का रिजल्ट कभी भी किसी तकनीकी गड़बड़ी के कारण बदला नहीं गया है। जल्दबाजी में ये गड़बड़ी हो गई, एक रिकॉर्ड बनाने के चक्कर में ये गड़बड़ी हो गई। चालीस दिनों के अंदर रिजल्ट दिया गया और एक रिकॉर्ड बनाया गया कि बहुत ही तीव्र रिजल्ट दिया गया, लेकिन उसमें एक दाग लग गया कि एक गड़बड़ी हो गई। LT GRADE के सामाजिक विज्ञान के चयनितों का सम्मान किया गया है। तेलियागंज स्थित एक कोचिंग संस्थान ने मंगलवार को LT GRADE शिक्षक भर्ती के तहत सामाजिक विज्ञान विषय में चयनित अभ्यर्थियों को सम्मानित किया। मुख्य अतिथि एडीजी प्रयागराज ने पुरुष वर्ग में प्रथम स्थान प्राप्त करने वाले अनुराग श्रीवास्तव व महिला वर्ग में द्वितीय स्थान प्राप्त करने वाली रेणु वर्मा को स्मृति चिन्ह भेंट दिया। इस मौके पे सूर सिंह, पंकज अंगारा, सौरभ वर्मा, कुलदीप यादव, अखंड, संजय दुर्गेश आदि मौजूद थे। तो दोस्तों ये हो गई आज की प्रमुख खबरें। और जैसा कि आपको मालूम है कि यूपी ट्रिपल एस सी पेट के माध्यम से चालीस हज़ार पदों पर भर्ती करने वाली है और पीईटी परीक्षा का आयोजन भी बहुत जल्द करने वाली है और यूपी टीईटी का आयोजन होने जा रहा है। तो इन दोनों परीक्षाओं के लिए मॉक टेस्ट सीरीज हमारे मोबाइल ऐप पर उपलब्ध हैं, आप वहां से देख सकते हैं। और जो हमारा मोबाइल ऐप है उसको डाउनलोड करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। धन्यवाद।